सीखने की ज़रूरत है और प्रकृति हमें बहुत कुछ सिखाती है। जीवन में एक तोता मत बनो। तोता बहुत अधिक बात करता है लेकिन ऊंची उड़ान नहीं भर सकता। लेकिन एक बाज चुप रहता है और वह आकाश छूने की क्षमता रखता है। सात बातें हैं जो हम एक बाज से सीख सकते हैं। एक बाज ऊंचाई पर अकेले उड़ता है। बाज चिड़िया, कौवा और छोटे पक्षियों के साथ नहीं उड़ता है। मतलब कि आप छोटे दिमाग वाले लोगों से दूर रहें जो कि आपको नीचे खींचते हैं। बाज केवल बाज के साथ ही उड़ता है। एक कहावत है कि आप जिन लोगों की संगत करते हैं आप भी वैसे ही बन जाते हैं। यह सुनिश्चित करें कि अच्छी संगत में रहें। नंबर दो, बाज के पास विजन होता है। उसके पास पाँच किलोमीटर तक किसी चीज़ पर ध्यान केंद्रित करने की क्षमता होती है। चाहे कितनी भी बाधाएं हो, बाज शिकार से अपना ध्यान तब तक नहीं हटाएगा जब तक कि वह उसे पकड़ नहीं लेता। मतलब आप अपना विजन स्पष्ट रखें, अपने जीवन में फोकस्ड रहें, चाहे आप कितनी भी बाधाओं और चुनौतियों का सामना करें। हार ना माने और आप सफल होंगे। नंबर तीन, बाज निडर है। एक बाज कभी भी अपने शिकार के आकार और ताकत के सामने आत्मसमर्पण नहीं करता। बाज हमेशा अपने शिकार को जीतने और अपने क्षेत्र को फिर से हासिल करने के लिए लड़ाई लड़ता है। मतलब चाहे आपकी समस्या कितनी भी बड़ी क्यों ना हो, हार ना माने। इसके बजाय समस्याओं का सामना करें। सफल लोग निडर होते हैं, वो समस्याओं का सामना करते हैं। नंबर चार, बाज कठोर होता है। बाज को तूफान से मोहब्बत है। जब बादल इकट्ठा होते हैं तो बाज उत्तेजित हो जाता है। बाज तूफानी हवा का इस्तेमाल ऊंचा उड़ने के लिए करते हैं। एक बार जब वह तूफान की हवा पाता है तो बाज खुद को बादलों से ऊपर उठाने के लिए भयानक तूफान का उपयोग करता है। बाज को बिना पंख हिलाए हवा में तैरने में मदद करता है। उसी समय बाज अपने पंखों को आराम देता है। इस बीच दूसरे सभी पक्षी पेड़ की शाखाओं और पत्तियों में छिप जाते हैं, जिसका अर्थ है कि उपलब्धि हासिल करने वाले चुनौतियों से नहीं डरते हैं, बल्कि वे उनका आनंद लेते हैं और फायदे के लिए चुनौतियों का उपयोग करते हैं। नंबर पाँच, बाज कभी भी मरी हुई चीज़ नहीं खाता। बाज कभी भी मरा हुआ मांस नहीं खाता। दूसरे शब्दों में, बाज केवल अपने शिकार का मांस ही खाता है जिसे वह खुद मारता है। जिसका अर्थ है कि अपनी पिछली सफलता पर भरोसा न करें। जीतने के लिए नई सीमाओं की तलाश जारी रखें, अपने अतीत को छोड़ दें। नंबर छः, बाज ट्रेनिंग के लिए तैयार होता है। वह घोंसले में से नरम घास और पंख को हटा देता है ताकि युवा बाज उड़ने के लिए तैयारी में असहज हो जाए और अंततः युवा बाज उड़ जाता है जब घोंसले में रहना उसके लिए असहनीय हो जाता है। जिसका मतलब है कि अपने कंफर्ट जोन को छोड़ दें, वहाँ कोई ग्रोथ नहीं है। नंबर सात, बाज में जीवन शक्ति होती है।
जब बाज बूढ़ा हो जाता है तो उसके पंख कमज़ोर हो जाते हैं और उसे उतनी तेज़ी से और उतना ऊंचा नहीं ले जा सकते हैं जितना ऊंचा उसे जाना चाहिए। चीज़ उसे कमज़ोर बनाती है और वह इससे मर सकता है। इसलिए वह पहाड़ों में दूर एक जगह चला जाता है और वहाँ वह अपने शरीर से कमज़ोर पंखों को तोड़ देता है और अपनी चोंच और पंजों को चट्टानों पर मारता है तक कि वह पूरी तरह से नंगा नहीं हो जाता है।
जब
बहुत ही खूनी और दर्दनाक प्रक्रिया होती है ये, तब तक कि वह अपने छिपने की जगह में रहता है जब तक कि वह अपने नए पंख, नई चोंच और नए पंजे नहीं उगा लेता है और फिर पहले से कहीं ज़्यादा ऊंची उड़ान भरता है। जिसका मतलब है कि हमें कभी कभार पुरानी आदतों को छोड़ने की ज़रूरत है।
चाहे कितनी भी मुश्किल चीज़ें जो हम पर बोझ हो या हमारे जीवन में कोई मूल्य न जोड़े, उन्हें हमें छोड़ देना चाहिए।
दोस्तों, बाज के जीवन की इन सात बातों में से आपको कौन सी बात सबसे अच्छी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें और हमेशा इस तरह की Motivational Story सुनने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें।